हाँ तो दोस्तो आज market क्यों गिर रहा है उसके बारे में हम इस video में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको इस गिरते हुए market में क्या करना चाहिए तो चलिए शुरू करते हैं तो देखे यहाँ पे market गिरने के हमें तीन main reasons हमारे सामने यहाँ पे नजर आते हैं इसमें पहला reason के अगर हम बात करेंगे तो यह है कि infosys और HDFC bank के जो bad results आए है तो उसकी वजह से जो पूरा IT sector है और जो banking sector है तो उसमें हमें काफी ज़्यादा selling देखने को मिल रही है और अगर हम देखेंगे तो nifty 50 हो या nifty bank हो या sensex तो उनके तर काफी ज़्यादा weightage in banks और in IT companies का है तो उसी की वजह से हमें major selling यहाँ पर देखने को मिल रही है लेकिन अगर हम डूसरे main reason के अगर हम बात करेंगे तो यह है कि जो crude oil के जो price ही जो again $110 per barrel पर आ चुके है तो देखिए अगर crude oil का जो price है अगर फिर से बढ़ेगा तो CDC बात है कि हमारे जो import cost हमारी वह बढ़ती rate में देखने को मिल रही है और अगर हम तीसरे main reason के अगर हम बात करेंगे तो जो US का 10 year का bond deal है तो उसकी price अगर हम देखेंगे जो interest rate है वो अभी 2.86% पर आ चुकी है यानि कि around 34 या 35 times के P ratio पे वो rate आ चुकी है तो उस point वीचे अगर आप देखोगे तो हमारे equity की जो अभी अगर हम बात करेंगे अगर हम nifty 50 के P ratio की बात करेंगे तो around 27-28 का P ratio हमें nifty 50 का नजर आता है तो वहाँ पर अगर आप देखोगे अगर जो debt as an asset class अगर उसकी उसका P ratio का 35 times है तो सिरी सी बात है कि वहाँ पे ज्यादा location हमारे जो institutional investors से वो वहाँ पे लेंगे तो ये तीन main reasons अगर आप देखोगे तो पूरा देखा जाया तो market के लिए negative है तो उसी की वज़र से हमें यहाँ पे selling देखने को मिल रही है तो मेरे ख्याल से यह चीज़े आपको पता होनी चाहिए तो ऐसे ही गरते हुए market में आपने क्या करना चीज़े तो देखिए मेरे ख्याल से जो infosys और उसके लवा HDFC bank में जो bad results का impact उनके top price पे होना चीज़े तब वो मेरे ख्याल से already हो चुका है तो कुछ और ज्यादा यहाँ पे bad होगा चुकि अगर आप देखोगे infosys की अगर 15% से नीचे वो stock अपने all time high के नीचे से trade कर रहा है तो मेरे ख्याल से उनके result अच्छे नहीं देख लिया निकि जो expectation टी market की वो अच्छे नहीं पूरी नहीं की दिक लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे तो इतने भी बुरे result नहीं तो यह नहीं कि company बंद हो जाएगी तो बुरा होना चाहिए तो और ज्यादा बुरा मेरे ख्याल से यहां पर नहीं होगा तो इस point of view से मेरे ख्याल से यहां पर आपने invested रहना चाहिए दोस्तों मैं hope करता हूँ कि आज market क्यूं गिर रहा है यह आपको अच्छे समझे में आगया होगा अगर आपकी कोई भी queries है आपनाइड दे